सभापती महोदय, अब मैं आर्थिक मामलों पर आना चाहता हूँ, मैं अधिक समय नहीं लोगा, इस बात को सभी स्विकार करेंगे की तिव्र गति से हमारी आर्थिक प्रगती हो, इसका प्रबंध किया जाना चाहिए, इसके लिए ऐसा वातवरण बनाने की आवश्यक्ता है, जिससे उत्पादन बढ़ सके, वितरण में समानता आ सके, और उपभोग में सैयम से काम लिया जा सके, हर बजट को और हर कर प्रस्ताव को इसी कसोटी पर कसा जाएगा, यथा क्या उससे उत्पादन बढ़ता है, क्या वितरण में समानता आती है, और तीसरी बात यह की क्या हम देश में ऐसा वातावरण बना सकते हैं कि लोग जितना कमाते हैं उतना खर्च न करें, उसमें से बचाएं और उसे राष्टर की समरिद्धी में लगाएं, अगर इस कसोटी पर सरकार की आर्थिक नीतियां कसी जाएं, तो मुझे लगता है कि उनमें परियाप्त सुधार की गुन्जाईश है, मैं वित्वंत्री की कठिनाई को समझ सकता हूँ, विकास की आवश्यक्ता अधिक धन की मांग करती है, राज्य सरकारें अधिक कर लगाने के लिए तैयार नहीं है, वे केंद्र से करजा लेकर अपना काम चलाना चाहती है, वहां कोई वित्ति अनुसासन नहीं है, यह सारा बोजह केंद्र को उठाना पड़ेगा और केंद्रिय सरकार कठिनाई में पड़ेगी, इसलिए मैं समझता और सुझाव को दोहराना चाहता हूँ कि, राज्यों को इस संबंध में निर्देश दिया जाना चाहिए, संविधान के अंतरगत केंद्र इन राजियों को निर्देश दे सकता है, कि वह अपने साधनों के अंतरगत अपने खर्च को चलाएं, केंदर के कर्ज पर निर्भर नहीं रहना चाहिए विसेस परिष्थितियों में कर्जा दिया जा सकता है लेकिन कर्जा लेकर अपना काम चलाना यह उनका सभाव नहीं बनना चाहिए अपवाद रूप में कर्जा लेकर वह किसी विसेस परिष्थिति का सामना करने के लिए प्रस्तुत हों तो उसका विरोध नहीं किया जा सकता दूसरी बात यह है कि देश में सादगी और संपत्ती को उड़ाने के बजाए उसे उतपादक कारियों में लगाने का वातावरण बनाना चाहिए मैं नहीं जानता वित्त मंत्री महोदय इससे कहां तक सहमत होंगे लेकिन आज देश में समाजवाद की चर्चा बहुत होती है लोगों का समाजवाद की और देखने का दिश्ट्रिकोण विक्रित हो गया है लोग हमें क्या मिलता है इस ओर जादा ध्यान देते हैं हम कितना खर्च करते हैं इस ओर ध्यान नहीं देते हैं समाजवाद बिना संपत्ती की अभिवृद्धी किये और बिना उसकी समान वितरण के नहीं आ सकता हमारा देश क्रिशिप्रधान देश है सवापती महोदय खेती के बाद उद्योग का हमारे देश के आर्थिक जीवन में बड़ा प्रमुख और महत्वपूर इस्थान है स्वतंत्रता के बाद देश में बड़े बड़े और मौलिक उद्योग धंधे खड़े किये गए हैं जिनकी बहुत आवश्यक्ता थी उस दिशा में अच्छा प्रयास किया गया है और उसमें बड़ी सफलता भी मिली है लेकिन जहां बड़े बड़े उद्योग धंधे खड़े हुए वहां छोटे छोटे उद्योग धंधों की विसेस रूप से उन उद्योग धंधों की जो देश में परंपरा से चले आ रहे थे बड़ी उपेक्छा हुई बहुत से उद्योग धंधे अपने पुराने धंग से चले आ रहे हैं उनमें कोई नया परिवर्तन नहीं लाया जा सकता है उनका कोई विकास नहीं हो सकता है देश की इस्थित को देखते हुए विसेस रूप से ग्रामीड छेत्रों में कौन से नए उद्योग धंधे खड़े किये जा सकते हैं इस बारे में कोई अनुसंधान नहीं किया गया है खादी और ग्रामोद्योग स्थापित किया गया और उसने खादी और कुछ ग्रामीड उद्योग धंधों को लिया लेकिन उसकी भी कुछ सीमाएं हैं बहुत से उद्योग धंधे ऐसे हैं जिनको प्रोचसाहन दिया जाना चाहिए था लेकिन प्रोचसाहन देना तो दूर रहा ऐसी नीत अपनाई गई कि उनके काम में बादा पैदा हुई और उनमें बहुत से तूट गए इसका परिडाम यह हुआ है कि एक तरफ तो हमने दिखाने के लिए बड़े बड़े कलकार खाने खड़े किये हैं लेकिन दूसरी तरफ बिकारों की संख्या बढ़ती गई है आज यह समस्या एक भीशन रूप में हमारे सामने आई है यदि हम छोटे छोटे उद्योग धंधों को विशेस रूप से कृषि से संबंधित उद्योग धंधों को बड़े बड़े शहरों में नहीं दूर दूर ग्रामीड छेत्रों में नहीं फैलाते हैं तो इसके दो दूस परिडाम होंगे एक तो उद्योगों का केंदरी करण होगा दूसरे शहरों की जनसंख्या बढ़ेगी जिससे अनेक जटिल समस्याएं पैदा होंगी इससे हर एक आदमी को काम नहीं मिलेगा और हमारे जो पुराने उद्योगधंदे जीवन से संबंधित सामग्रियां तयार करते हैं उन पर बुरा प्रभाव पड़ेगा लेकिन सरकार की ऐसी नीती रही है कि उनमें से बहुत से उद्योगधंदे समाप्त होते जा रहे हैं जिसका परिडाम यह है कि इस उद्योग में लगे हुए आदमी बेकार हो रहे हैं मैं चाहूंगा कि सरकार ऐसे उद्योगधंदों को अधिक प्रोचाहन देने का प्रियत्न करे इस प्रियत्न के लिए हम इस मौके पर सरकार का समर्थन देशभक्ती की भावनाओं से करते हैं